जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं libra tula rashi का मासिक राशिफल, यानी may 2021 में तुला राशि वाले बड़े चिंतित होंगे कि मई में, खासकर भविष्य के लिए, कि मई में कैसी होगी धन की स्थिति, स्वास्थ्य की स्थिति, काम की स्थिति, उनके दाम्पत्य की स्थिति, नौकरी की स्थिति, व्यापार की स्थिति। तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि tula rashi valo ke liye मई का महीना 88% पॉजिटिव फलदायक है। यानी कि tula rashi वाले जैसा कि जानते हैं, इस समय पे एक बहुत जगह पे लॉकडाउन चल रहा है, बहुत जगह पे कोरोना का संक्रमण चल रहा है, नौकरियां जा रही हैं, लोग बीमार ज़्यादा हो रहे हैं, तो ऐसे में चिंता करना लाजमी है मित्रों। लेकिन फिर भी ग्रहों के योगायोग से 88% आपको पॉजिटिव फल मिलेगा। यानी कि मई के महीने में tula rashi वालों पे कठिनाइयाँ तो बहुत सी आने वाली हैं, लेकिन वो हल भी शीघ्र अतिशीघ्र हो जाएंगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य में देखा जाए तो अप्रैल की तुलना में अगर हम कंपैरिजन करें पिछले महीने की, तो मई का महीना काफ़ी अच्छा रहेगा। अप्रैल में तो tula rashi वाले थोड़ा बीमार भी पड़े थे, हाथ पैरों में दर्द, श्वास की प्रॉब्लम भी उनको हुई थी, लेकिन अप्रैल की तुलना में आत्मविश्वास में वृद्धि आएगी। जो नींद की प्रॉब्लम थी उस वो प्रॉब्लम भी सॉल्व होगी, पेट की स्थिति भी काफ़ी अच्छी रहने वाली। तो कुल मिला के मई का महीना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। धन की स्थिति की बात करें तो धन की स्थिति आपकी सामान्य दायक रहेगी, बहुत अच्छी भी नहीं रहेगी, बहुत ख़राब भी नहीं रहेगी, सामान्य फलदायक मई की स्थिति रहेगी। दो जगह से आपको धन का की प्राप्ति होगी। पहला जो आपने काम किया है उसका धन मिलेगा। दूसरा, अगर आपकी रेंटल इनकम है या आप आपने कोई मकान बनाया है और किराए की इनकम आपको प्राप्त होगी। यदि नहीं बनाया तो एक जगह से फिर आपको धन प्राप्त होगा। इसी प्रकार से परिवार भाव की बात करें तो परिवार भाव में शनि बैठे हैं, अपनी स्वराशि में बैठे हैं, तो परिवार के लिए मई का महीना सामान्य फलदायक रहेगा, याद रखिएगा।
जय माता दी।
जय माता दी।
जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप गुरु जी से तो सालों पहले से जुड़े हुए हैं, तो कैसा है आपका अनुभव?
हाँ, प्रकाश जी से तो हम 20 सालों से जुड़े हुए हैं। हमारा बहुत अच्छा अनुभव रहा। जैसा उन्होंने जैसे जैसे बताया वैसा वैसा हमारा बहुत ही अच्छा हुआ। बेटियों की शादी का, मैरिज से लेके पढ़ाई से लेके हर चीज़ से हमारा बहुत अच्छा रहा। आगे भी अच्छा रहे। हम तो चाहते हैं ऐसे ही हमारे संबंध पंडित जी से बने रहें।
जी जी, चलो बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ जी, बहुत ही अच्छे।
ऐसे मार्गदर्शन गुरु जी आपको देते रहे, आपके सारे काम हो, माता रानी की कृपा बने रहे और गुरु जी का आशीर्वाद जी।
हाँ हाँ हाँ, गुरु जी की कृपा से बहुत ही अच्छा रहा हमारा और ऐसे ही इनका साथ बना रहे हमारा।
हाँ, मई के महीने में कोई परिवार से संबंधित, भूमि से संबंधित कोई बड़ा समस्या का समाधान होगा या भूमि से संबंधित कोई बड़ा काम आपका होगा। तो परिवार के लिए अगर देखा जाए तो मई का महीना बहुत अच्छा है। इसी प्रकार से संतान भाव की बात करें तो संतान भाव में गुरु विराजमान है, तो कहीं ना कहीं मई का महीना आपकी संतान की विद्या के लिए बहुत अच्छा रहेगा। संतान बड़ी धार्मिक हो जाने वाली है। संतान अपने कामों के प्रति बड़ी सतर्क होते हुए मई में आपको नजर आएगी और संतान में नए शौक मई के महीने में जागृत होंगे, यानी नई नई चीज़ों में उनका इंटरेस्ट मई के महीने में आप देखेंगे। इसी प्रकार से नौकरी के बारे में बात करें तो नौकरी भाव के स्वामी गुरु पंचम भाव में बैठे हैं, तो मई का महीना सामान्य स्थिति दायक रहेगा। यानी कि अगर आप उस नौकरी में धैर्य से टिके रहे तो भविष्य में आपके उन्नति के अवसर बहुत अच्छे रहने वाले हैं। आपको नोटिस किया जा रहा है कि कठिन काल में आप धैर्य से काम रख पा रहे हैं या नहीं रख पा रहे, और बड़ा आदमी या बड़ा बॉस आपको भविष्य में बहुत लाभ देने वाला है अगर आप धैर्य बनाकर रख सके तो। और आपको आने वाले भविष्य में कोई नई जिम्मेवारी भी मिल सकती है। हो सकता है मई से ही आपको नई जिम्मेवारी मिल जाए, लेकिन उसमें धन ना प्राप्त हो। आपकी एक तरह से परीक्षा चल रही है, परीक्षा उच्च अधिकारियों द्वारा चल रही है। अगर आप इसमें पास हो जाते हैं तो आने वाले समय में आपको महत्वपूर्ण पद मिल सकता है, याद रखिएगा। इसी प्रकार से दाम्पत्य जीवन में बात करें तो दाम्पत्य जीवन में सूर्य और शुक्र दो ग्रह विद्यमान हैं। सबसे पहले प्रेमी और प्रेमिकाओं की बात करें तो उनमें मतभेद, तनाव की स्थिति मई के महीने में रह सकती है। वहाँ पर पति पत्नी की बात करें तो पति पत्नी में प्रेम बहुत अच्छा बढ़ेगा और मानसिक तनाव, आपस में जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी परिवार को लेकर, वो दूर हो जाने वाली है, याद रखिएगा। इसी प्रकार से जो तुला राशि वाले जातक और जातिकाएँ अपना कंसल्टेंसी का काम करते हैं, फैक्ट्री करते हैं, व्यापार करते हैं या अपना बिजनेस करते हैं, तो उनका कहीं ना कहीं एक तो स्थान परिवर्तन का योग नज़र आ रहा है, या तो आप जगह बदल के व्यापार करेंगे, ऐसा योग नज़र आ रहा है मई के महीने में। और काम में भी बहुत बड़ा परिवर्तन आपका आने वाला है, यानी काम का मोड चेंज होने वाला है। काम की स्थिति मई के महीने में मध्यम फलदायक ही रहने वाली है। तो मित्रों, ये था तुला राशि का मई का मासिक राशिफल। इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।